हेलो दोस्तों, welcome to MSR channel. तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए चैप्टर फोर का exponents powers and surd part three. तो Exponents के बारे में बता दिए गए आपको प्रीवियस दो वीडियोस में, और अब बात करेंगे हम surds के बारे में। तो इस वीडियो में आपको बताया जाएगा सर्ड और radical, surd in simplest form and laws of surds. और पिछली वीडियो में जो आपको बताया गया था वो था लॉज ऑफ Exponents, Exponents फॉर्मूले। ठीक है, तो अब शुरू करते हैं हम। सर्ड क्या होते हैं? If n root a is irrational where a is a rational number and n is a positive integer, then n root a और a की power one upon n is called a surd और radical of order n and a is called the radicand. तो जब कभी भी जैसे हमारा रूट टू है, तो रूट टू कैसा नंबर होता है? रूट टू है हमारा इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर। तो यहाँ पे अब ऐसे ही हम बात करेंगे रूट थ्री की, थ्री रूट थ्री ये है, तो ये से बोलते हैं हम क्यूब रूट थ्री। तो इसे बोला जाएगा इंडेक्स, इसे बोलते हैं हम इंडेक्स, या फिर इसे बोलते हैं हम ऑर्डर, कि किस ऑर्डर की हमारी रेडिकल है ये बोला जाएगा। और ये जो थ्री होता है इसे बोलते हैं हम रेडिकेंड, इसे बोलते हैं रेडिकेंड। तो इंडेक्स और सर्ड ऑर्डर और रेडिकेंड ये आपको पता चल गया होगा ये क्या होते हैं। ठीक है, तो इस रूट क्यूब रूट थ्री को हम थ्री की पावर वन अपॉन थ्री भी लिख सकते हैं। ऐसे ही रूट टू को हम टू की पावर वन बाई टू भी लिख सकते हैं। तो अब पॉइंट्स पे चलते हैं। A surd of order two is called a quadratic और स्क्वायर सर्ड। तो जो ऑर्डर टू की होगी, मतलब जिसपे इंडेक्स कितनी होती है टू, जैसे रूट टू, तो ये क्या है, ये हमारी स्क्वायर surds है। क्या है, स्क्वायर सर्ड। ऐसे ही जिसकी ऑर्डर थ्री होगी वो होगी हमारी क्यूबिक सर्ड। जैसे यहाँ पे क्यूब रूट थ्री थी, ये हमारी क्यूबिक सर्ड है। A surd of order four is called a biquadratic surd. तो जिसका ऑर्डर फोर होगा, जैसे फोर ये हो गया सिक्स की पावर वन बाई फोर, तो ये ऑर्डर फोर की सर्ड हो गई। ठीक है, ये सर्ड एंड रेडिकल हो गए। इसके बाद बात करते हैं सर्ड इन सिंपलेस्ट फॉर्म। तो इसके तीन रूल होते हैं सबसे पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में लाने के।
तो the smallest possible index of this radical, तो इसमें क्या होता है, जैसे हमारे पास ये दे रखा है क्यू रूट ट्वेंटी सेवन, अब ये है तो इसमें क्या करते हैं हम स्मॉलेस्ट पॉसिबल इंडेक्स लेते हैं, मतलब जितना कोशिश हम करेंगे कि यहाँ पे जो वैल्यू है इंडेक्स की, इसे इंडेक्स बोलते हैं, इसे इंडेक्स बोलते हैं, तो यहाँ पे जो वैल्यू है पॉसिबल होनी चाहिए कि छोटी से छोटी हो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन को हम यहाँ लिख सकते हैं क्यूब रूट में थ्री की पावर थ्री लिख सकते हैं। तो इस थ्री की पावर थ्री को हम क्यूब रूट को बताया वन बाई थ्री लिख सकते हैं। तो अब क्या होगा, यहाँ से ये थ्री की power three into one by three हो जाएगा, तीन से तीन कट जाएगी, यहाँ पे आएगा तीन, तो हमारा रेडिकल हट गया, यहाँ पे रेडिकल फॉर्म हो गई जीरो हमारी, ठीक है। तो हम यहाँ क्या ट्राई करते हैं कि जो हमारी इंडेक्स हो वो स्मॉलेस्ट होनी चाहिए। ये आपकी समझ में आ गया होगा। इसके बाद चलते हैं no fraction under the radical sign. तो कोई भी फ्रैक्शन जो होती है रेडिकल साइन के अंदर फ्रैक्स, फ्रैक्शन नहीं होती। जैसे अब यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं आप, हमारे पास एग्जांपल है ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेल्व का। अब ये रेडिकल साइन के अंदर रखा है, लेकिन जब इसे हम सॉल्व करते हैं, जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे जो कॉमन फैक्टर हैं, यहाँ से कॉमन फैक्टर ये, तो थ्री से ये सेवन टाइम्स हो जाएगा, ये फोर से सेवन टाइम कट हो जाएगा। इसके बाद क्या बचेगा, रूट में सेवन बाई फोर। इसे क्या लिख सकते हैं हम, root seven by root four. तो ये क्या हुआ, ये हमारा फ्रैक्शन रेडिकल के अंदर नहीं है। ये क्या है, हमने सेपरेटली सेवन को अलग लिखा है और फोर को अलग लिखा है, तो फ्रैक्शन इससे अलग हो गई, ठीक है। ये आपके समझ में आ गया होगा कि हमने क्या किया, यहाँ पे फ्रैक्शन हटा दिया वहाँ से, यहाँ पे रूट सेवन पे अलग हमारा रेडिकल लग जाएगा और रूट फोर पे भी हमारा रेडिकल साइन लग जाएगा। रेडिकल साइन के अंदर फ्रैक्शंस नहीं होती हैं। इसके बाद no factor of form b की power n where b is a rational under the radical sign of index n. तो ऐसा जैसे हमारे पास अगर हम फोर्टी नाइन को लिखते हैं, फोर्टी नाइन को अगर हम क्यूब रूट करते हैं फोर्टी नाइन का, तो फोर्टी नाइन का क्यूब रूट करेंगे तो क्यूब रूट सेवन स्क्वायर हो गया। तो सेवन स्क्वायर जो है बी की पावर एन हो गया ना, तो सेवन हमारा क्या हो गया, ये रेशनल नंबर हो गया, और टू क्या हो गया, टू हमारा एन हो गया, जिसे क्या बोलेंगे हम, इंडेक्स। ये पावर इंडेक्स है, ठीक है, ये पावर इंडेक्स है और ये हमारी surds इंडेक्स है जो थ्री है यहाँ पे। तो इसे क्या लिख सकते हैं हम, seven square into one by three, तो seven power two by three ये हो जाएगा। इसे हम ऐसे लिख सकते हैं। तो no factor of the form b की पावर एन, तो उसके कोई फैक्टर नहीं होते, ठीक है, बी की पावर एन के। Let n be a positive integer and a be a real number. If a is irrational then n की power n root a is not a surd. If a is rational then n root a is a surd. तो यहाँ पे जब a जो होगा, ये जब इरेशनल होगा तो वो surd नहीं होगा।
यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे क्या बताया गया कि हमारा ये जो पूरा टर्म है ये इरेशनल होता है, ये वाला, लेकिन इसके अंदर जो ए है वो क्या होगा, वो हमारा रेशनल होगा। ठीक है, तो एन रूट ए क्या होता है, ये इरेशनल होता है, लेकिन जो रूट के अंदर जो हमारा ए है रेडिकल साइन के अंदर, वो क्या है, वो हमारा रेशनल होगा। ठीक है, तो इसके बाद surd इन सिंपलेस्ट फॉर्म हो गया। As surd can be expressed with fractional exponent, the laws of indices are therefore applicable to surd. तो अब इसके लॉज क्या होते हैं, अब लॉज ये है, जैसे हमारे पास फोर रूट में टू की पावर फोर है, तो अब हम इसे सॉल्व करते हैं तो इसे लिख सकते हैं टू की power four one by four हो जाएगा, तो इसका मल्टीप्लाई होगा तो two four into one by four, तो फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा टू। तो ये पहला लॉ ऐसे होता है। ठीक है, यहाँ पे टू की पावर फोर की जगह सिक्सटीन भी हो सकता है, फोर रूट सिक्सटीन। तो ऐसे करेंगे तो फोर सिक्सटीन को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर फोर लिख सकते हैं, वन बाई फोर, तो फोर से फोर यहाँ कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा टू। ठीक है, तो ऐसे ही सेकंड लॉ यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे जैसे हमारे पास फोर में सिक्स है हमारे पास, ठीक है, तो इसके फैक्टर कर करके हम क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू टू लिख सकते हैं, फोर रूट में बाई क्वाड्रेटिक surd में है ये हमारी, तो four root three into four root two ये हो जाएगा। तो हमने इसे सेपरेटली लिख लिया, इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। तीसरा ये है, यहाँ पे surds के अंदर surd होती है, रेडिकल के अंदर रेडिकल होता है। तो जैसे यहाँ पे हम लिखते हैं क्यू रूट स्क्वायर टू, ये फॉर्म है हमारी, तो ये जो होता है रेडिकल ये दो होता है, तो क्या करेंगे हम टू की पावर वन बाई टू लिख सकते हैं इंटू वन बाई थ्री हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा। तो टू की power one by two into one by three is equal to two की पावर वन बाई सिक्स, तो इसे क्या लिख सकते हैं हम, सिक्स रूट टू लिख सकते हैं। ठीक है, सिक्स, ये सिक्स इंडेक्स नंबर है। तो यहाँ पे आपकी समझ में आ गया होगा ये, ये वाला लॉ तीसरा लॉ है। इसके बाद फोर है, तो फोर में यहाँ पे हमारी फ्रैक्शन फॉर्म थी, पिछले एग्जांपल में मैंने बताया था, तो रूट ए पे अलग हो जाएगा रेडिकल और बी पे अलग हो जाएगा रेडिकल। ठीक है, दोनों पे सेपरेटली लिख सकते हैं, जैसे root three seven by four, ये पूरे पे रूट है यहाँ पे, तो इसे लिख सकते हैं cube root seven upon cube root four, ऐसे लिख सकते हैं। इसके बाद ये है, तो यहाँ पे क्या है, हम इसे टू रूट में है हमारा फोर, ठीक है, और यहाँ पे लगा है टू के स्क्वायर थ्री, तो इसे क्या लिख सकते हैं हम, टू की पावर थ्री बाई फोर लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को हम फोर क्यू रूट टू का होल क्यू लिख सकते हैं। ये तीनों वैल्यू आपस में बराबर होती हैं, ठीक है। ये आपके लॉज ऑफ surds हो गए कंप्लीट। इसके बाद नेक्स्ट वीडियोस में आपको ratio, proportion, direct proportion, inverse proportion इनके बारे में बताया जाएगा। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस दिए हैं। The index form, index form of nine, nine root four by three का क्यू। तो आपको यहाँ पे इंडेक्स फॉर्म मतलब क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपलेस्ट फॉर्म लिखनी है, सिंपलेस्ट फॉर्म। इफ थ्री की power x is equal to five की power y is equal to seventy five की power z, then the value of z. तो यहाँ पे आपको रिलेशन दिए है, यहाँ पे आपको जेड की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। और ये आपके Exponents पार्ट टू जो वीडियो थी उसके लास्ट में जो प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए थे उसके सॉल्यूशंस हैं। पहले का सॉल्यूशन फाइव बाई थ्री की पावर फोर और दूसरे का सॉल्यूशन है वन। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सीखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।